Hello friends, Zayka with Ankita में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ व्रत में खाने वाली singhare के आटे से बनने वाली एक और नई रेसिपी। यहाँ पे आज हम बनाएंगे आलू चाप की रेसिपी जो बिल्कुल singhare के आटे से बनेगी। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन इसका टेस्ट आता है। आप अगर एक बार इस रेसिपी को बनाएंगे ना तो आपकी ये रेसिपी जो है एकदम फेवरेट होने वाली है। जब भी आप फास्ट रहेंगे तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएंगे क्योंकि इस रेसिपी को बनाने में बहुत ही कम समय लगता है, साथ ही मेहनत भी बहुत कम लगती है। मैं अंकिता आप सभी का मेरे YouTube channel Zayka with Ankita में स्वागत करती हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने पाँच उबले हुए आलू लिए हैं और उसके साथ यहाँ पे थोड़े से धनिया पत्ती, हरी मिर्च और साथ ही अदरक को कद्दूकस करके ले लिया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हमने यहाँ पे जो आलू लिए है ना उसे अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो इसे ग्रेटर से, जिससे मतलब कि गाजर क्रश करते हैं ना, उससे भी क्रश कर सकते हैं या फिर आप पोटैटो मैशर से भी इसे मैश कर सकते हैं। हम आज आलू चॉप बना रहे हैं तो मैं यहाँ पे हाथ से इसे नॉर्मल मैश कर लूँगी, एकदम बारीक मैश करने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी अच्छे से यहाँ पे आलू मैश हो चुका है। अब हम यहाँ पे अदरक और उसके साथ हरी मिर्च, धनिया के पत्ते ऐड कर देंगे। अदरक ऑप्शनल है, अगर आप व्रत में अदरक नहीं खाते हैं तो आप वहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़े से यहाँ पे धनिया पत्ती डाल दी है, बहुत ही अच्छे से इसका टेस्ट आता है। सभी चीज़ों को अब हम आलू के साथ काफ़ी अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारा आलू है एकदम कलरफुल हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, थोड़े से यहाँ पे हम मसाले डालेंगे जो हम फास्ट में यूज़ करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं थोड़ा सा सेंधा नमक डालूंगी टेस्ट के अकॉर्डिंग। फास्ट वाला नमक है तो सेंधा नमक ही यूज़ करिएगा। साथ ही यहाँ पे मैं थोड़े से जीरा डाल दूँगी। यहाँ पे आप भुने हुए जीरे का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर यूज़ किया है। अगर आप व्रत में लाल मिर्च यूज़ नहीं करते हैं तो यहाँ पे उसे स्किप भी कर सकते हैं। सभी को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं यहाँ पे हल्दी यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि मैं व्रत में नहीं खाती हूँ। अगर आप खाते हैं तो और भी मसाले यूज़ कर सकते हैं। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे कि जो नमक है काफ़ी अच्छे से आलू के साथ बाइंड हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आलू जो है काफ़ी अच्छे से मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसका छोटा-छोटा बॉल बना लेंगे। बहुत ही आसान तरीके से इसके बॉल बन जाते हैं। आपको जितना बड़ा चाप चाहिए होगा उसके हिसाब से आप आलू का पोर्शन ले सकते हैं और छोटे-छोटे यहाँ पे बॉल बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ का बॉल लिया है जिसे अच्छे से हाथ से राउंड शेप में दे दिया है। आप इसे फ्लैट करके भी बना सकते हैं। मैं आज राउंड वाला आलू चाप बना रही हूँ तो इस तरह से हम बॉल बना करके रख लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे सभी बॉल बन करके रेडी हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि हम एक मिक्स बनाएंगे। इसके लिए मैंने singhara का आटा लिया है। आपको मेरे चैनल पर singhara के आटे से बनने वाली और भी रेसिपी मिल जाएगी, जिसमें singhare के आटे का हलवा, singhare के आटे से बनने वाले पराठे की रेसिपी भी आपको मिल जाएगी।
यहाँ पे लगभग एक पाव के करीब मैंने सिंघाड़े का आटा लिया है, जिसे अच्छे से मैंने छान करके एक बर्तन में निकाल लिया है। थोड़ा सा इसके अंदर यहाँ पे मैं जीरा डाल दूँगी। उसके बाद हम क्या करेंगे कि थोड़े से धनिया पत्ती को ऐड कर देंगे। इसके बाद हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि धनिया पत्ती और जीरे का जो फ्लेवर है आटे में काफ़ी अच्छे से आ जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा लम्स पड़ जाएंगे, जिससे निकालना मुश्किल हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका एक मीडियम थिक बैटर बना करके रेडी करेंगे। एकदम थिक नहीं रखना है, नहीं तो जो हमारे चाप बनेंगे एकदम उसके ऊपर मोटे आटे की लेयर हो जाएगी और एकदम पतला नहीं रखना है, जिससे कि हम फ्राई करेंगे तो वो फट जाएंगे। मीडियम इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमें इसे फेंटना है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी और डालूंगी, जिससे कि हमारा जो बैटर है एकदम परफेक्ट हो जाएगा। तो बस अब इसे एक बार और अच्छे से मिक्स करके पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। जब तक रेस्ट हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे कि तेल गरम कर लेंगे। तो फास्ट में खाने के लिए मूंगफली का तेल या फिर घी यूज़ करते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कोई सा भी तेल या फिर घी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मूंगफली का तेल लिया है जो काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है और जो हमारा बैटर है वो भी बिल्कुल अच्छे से रेडी है। अब हमने जो बॉल बना करके रखे थे ना, उसे एक एक करके बैटर में डिप करते जाएंगे और अच्छे से अब हम उसे फ्राई कर लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरह से हम इसे डिप करेंगे और उसके बाद एक कांटे वाले चम्मच से इसे निकालते जाएंगे और अच्छे से अब हम इसे फ्राई करते जाएंगे। ध्यान रखिएगा कि जब हम इसे फ्राई करेंगे तो जो फ्लेम है उसे मीडियम में रखना है, हाई फ्लेम में नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से बहुत ही ज़्यादा इसका कलर आ जाएगा और अंदर से जो हमारे सिंघाड़े के आटे हैं वो कच्चे रह जाएंगे। आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी हर रेसिपी का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक एक करके सभी हमारे जो चाप थे उसे ऐड कर दिए हैं। इस तरह से आप बनाएंगे ना तो आपका हाथ बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। कांटे वाले चम्मच का उपयोग करिएगा, बहुत ही अच्छे से हमारा जो बैटर है वो चाप के अंदर, मतलब आलू के जो बॉल्स है उसके अंदर अच्छे से कोट हो जाएगा और काफ़ी अच्छे से इसे पका लेंगे। अब हम इसे मीडियम फ्लेम में कुक कर रहे हैं तो अलट पलट करके दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक के लिए पका लेंगे। हमने इसमें हल्दी ऐड नहीं किया है, इसका जो कलर आ रहा है वो सिंघाड़े के आटे का कलर है। तो बस यहाँ पे पाँच मिनट के लिए इसे दोनों तरफ से कुक कर लेंगे और हमारा फटाफट व्रत में खाने वाला आलू चाप की रेसिपी जो बिल्कुल सिंघाड़े के आटे और आलू के साथ बनी है। एक बार आप इस रेसिपी को घर में बना करके देखिएगा, यकीन मानिए जल्दी भी बनता है और साथ ही आप इस रेसिपी को बनाएंगे ना तो आपका टेस्ट भी जो है फास्ट में बिल्कुल चेंज हो जाएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो कमेंट करिएगा और साथ ही ये भी बताइएगा कि आप ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं। दोनों तरफ से मैंने इसे काफ़ी अच्छे से कुक कर लिया है, तो अब हम फटाफट इसे बाहर निकाल लेते हैं।
यहाँ पे हमारे जो आलू चाप है सिंघाड़े के आटे से बने हुए खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। फटाफट चटनी बनाते हैं, हरी मिर्च और उसके साथ मूंगफली के दाने, धनिया पत्ती और साथ ही यहाँ पे मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, जिसे हम नमक और उसके साथ थोड़े से जीरा डाल करके अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमारी जो तीखी हरी चटनी है वो भी बन करके तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब गर्मा गर्म इसे सर्व करते हैं। यहाँ पे हमारे सिंघाड़े के आटे से बने हुए आलू चाप बिल्कुल रेडी है। रेसिपी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप भी एक बार इस रेसिपी को अपने व्रत में बना करके खाइएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसे बनी थी। जल्दी मिलते हैं अपनी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी नहीं मिली।